हेलो बच्चों, तो आज का जो टॉपिक है वो है Permutations and Combinations एंड इसके अंदर हम लोग एक सब टॉपिक लेने वाले हैं जिसका नाम है डिस्ट्रीब्यूशन। काफी दिक्कत आता है जनरली बच्चों को इस टॉपिक में, वो इसलिए बिकॉज बच्चों को सही रास्ता तो बहुत बार पता चलता है, बट कैसे कैसे वो लोग गलत कर सकते हैं वो नहीं पता होता है। तो मेरा नाम है Shubhodhar and I have been teaching JEE mathematics for the past three to five years and मैं आज आपको यही इलस्ट्रेट करने के लिए हम लोग कुछ एग्जांपल्स लेंगे जिसके थ्रू हम लोग जानेंगे कि हम लोग कितने तरीके से गलत कर सकते हैं और फिर हम इसको सही करना भी सीखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Distribution of n different objects to n different people या फिर persons such that each gets exactly one, ताकि बच्चों हर बच्चे को एक एक मिले ऐसा। तो मान लीजिए यहाँ पे हम लोग एक लाइक बना लेते हैं कुछ, है ना, O one, O two, O three, O four, up to पकड़ लीजिए ओ एन तक। चलिए इसको छोटा कर देता है, आई थिंक बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, है ना। चार लोग लेते हैं बच्चों, है ना, बच्चा वन, बच्चा टू, बच्चा थ्री, बच्चा फोर, है ना, और चार ऑब्जेक्ट लेते हैं, ठीक है। इनको डिस्ट्रीब्यूट करना, आप बात को समझ समझिएगा कि यहाँ पे हम लोग को सारे ऑब्जेक्ट्स को हर बंदों में बांटना है। कुछ कंडीशन है यहाँ पे कि हर बंदे को एग्जैक्टली एक ही मिलना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं, उससे कम नहीं, ये कंडीशन है। तो अगर आप ऐसे देखेंगे ना तो आप इसको ऐसे बोल सकते हैं कि सर मैंने ऑब्जेक्ट उठाया, मेरे हाथ में चार ऑब्जेक्ट्स था, वो लेके मैं गया, इन चार बंदों के पास लेके गया, ठीक है ना, हाथ में चार ऑब्जेक्ट बैठा हुआ है। तो मैंने पहले ऑब्जेक्ट उठाया, पहले ऑब्जेक्ट का नाम क्या है, ओ वन। तो इसको मैं किसको किसको दे सकता हूँ? आप बोलोगे सर आप एक दो तीन चारों में से किसी को भी दे दो, बिकॉज किसी के पास अभी तक एक भी नहीं है, तो एक पहुंचना है। तो क्या आपके पास चार चॉइसेस है? आप बोलोगे बिल्कुल सही सर, है ना। तो क्या ये ओ वन जैसे आप चार चॉइसेस को एक्सरसाइज करोगे, किसी एक के पास पहुंच गया, मान लो ओ वन बी वन के पास पहुंच गया, तो क्या बी वन के पास एक ऑब्जेक्ट आ गया? Yes sir. तो क्या बी वन कुछ और ले सकता है? नहीं सर। इसका मतलब ओ वन बी वन के पास पहुंच गया, अब बचे आपके पास तीन ऑब्जेक्ट, करेक्ट है। तो क्या आप O2 को अगर आप ध्यान दोगे, O2 के लिए आपके पास क्या B2, B3 और B4 ही है बस? यस सर, बिकॉज एक के पास, मतलब इसको तो दे नहीं सकते, अगर अगर इसको दे देंगे तो दो चला जाएगा इसके पास। तो क्या आप बोल सकते हो तीन चॉइसेस है? करेक्ट। ऐसे ही O2 मान लीजिए आपने B2 को दे दिया, तो क्या O3 के पास ये या फिर ये दो चॉइसेस बचते हैं? तो क्या आपको फील आ गया कि सर इसका मतलब क्या है कि चॉइसेस कम होते जा रहे हैं? बिल्कुल सही। तो O4 के पास लास्ट में एक ही चॉइस होगा। एंड बच्चों मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आपको बेसिक्स ऑफ परम्यूटेशंस आता है ना, तभी आप इस वीडियो को देखिएगा, ठीक है, आप तभी आप समझ पाएंगे। तो using fundamental principle of counting, total ways of distribution की अगर बात करेंगे बच्चों, कितना आ जाएगा आपका, four into three into two into one, ये आ जाएगा, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं फोर फैक्टोरियल। क्या आपको फील आया है ना? फील तो आना ही चाहिए, है ना। अच्छा, तो बच्चों अगर चार ऑब्जेक्ट्स है और एक, लेकिन यहाँ पे कंडीशन ध्यान देना आप लोग, है ना, चार ऑब्जेक्ट है आपके पास और चार लोग है, हर बंदे के पास एग्जैक्टली एक जाना चाहिए। तो अगर मेरे पास पांच पर्सन्स है एंड ऑब्वियस बात है पांच ऑब्जेक्ट्स है, तो क्या आपको फील आ गया? आंसर हो जाएगा फाइव फैक्टोरियल बच्चों। आप बोलोगे बिल्कुल सही। तो क्या आप इसी को जनरलाइज करेंगे और एन पर्सन्स लिखेंगे और एन ऑब्जेक्ट्स लिखेंगे, तो जो आंसर होगा वो एन फैक्टोरियल होगा। काइंडली इसको नोट डाउन
ओके, तो बच्चों अभी हमारे पास एक इलस्ट्रेशन है, बहुत ही अनोखा, बहुत ही मस्त इलस्ट्रेशन है। इसके, इसके थ्रू हम लोग आपको बताने वाले हैं कि एक बच्चे कहाँ कहाँ गलती करते हैं ना, चलिए देखते हैं। तो total ways of distributing n different objects बोला है टू एन डिफरेंट पर्संस या चिल्ड्रन, लेकिन, लेकिन ये लेकिन यहाँ पे बहुत डेंजरस है, such that exactly one child gets nothing, ये बोला है। जैसे ही बच्चों आप इसको पढ़ेंगे आपको कुछ पॉइंट्स नोट करना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट जो है कि बच्चे जो है वो आपके पास बच्चा वन, बच्चा टू, ऐसे करते करते एन बच्चे हैं, और ऑब्जेक्ट्स को हम लोग अभी के लिए चॉकलेट्स मान लेते हैं ना, बच्चों के लिए मजा आ जाएगा ना, सी वन सी टू ऐसे करके एन चॉकलेट्स भी है। ये एक पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट बच्चों ये है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन है जिस तरीके से बटेगा और किसको क्या मिलेगा उस पर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। पहला वाला जो केस था उसमें क्या था कि हर बच्चों को एक एक मिल रहा था, है ना, लेकिन इस बार हर बच्चे को अगर आप एक एक देते हो ना, ये चॉकलेट्स अगर ऐसे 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 आप बांट देते हो पहले के जैसा, तो नहीं हुआ। उसने बोला कि हर एक बच्चा, मतलब हर बार ऐसा होना चाहिए जब भी आप बांटोगे एग्जैक्टली एक बच्चा ऐसा होना चाहिए जिसको कुछ ना मिले। आप बोलोगे इसका मतलब क्या करे सर? इसका मतलब ये जो बच्चा है एक, ऐसा एक बार कर सकते हैं क्या कि इसका चॉकलेट उठा के मैं इसको दे दी, इसके पास भी एक था और इसके वाला उठा के इसको दिया, तो वन प्लस वन इसका हो गया दो चॉकलेट, और इस भाई साहब के पास आ गए जीरो चॉकलेट्स, और बेचारा रो रहा है, है ना। तो क्या आपको समझ में आया जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है? तो आपको समझ में आया कि डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस प्रकार का होगा, किसी को दो मिलने वाला है, किसी को कुछ नहीं मिलने वाला है, बाकी सबको एक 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 ऐसे मिलने वाला है। लेकिन इसमें से टोटल लोग जो वो तो एन ही है, तो उसमें से एक बंदा है जो स्पेशल है, दूसरा बंदा है वो भी स्पेशल है, और बाकी एन में से दो बंदे जो स्पेशल है और बाकी एन माइनस टू बंदे हैं जो स्पेशल नहीं है, जिनको एक एक मिल रहा है। तो ये है नोट करने वाला पॉइंट। अभी हम देखने वाले मेथड्स। बच्चों मेथड नंबर वन, ये मैं इस तरीके से करूंगा जिस तरीके से कोई भी एवरेज बच्चा सोचेगा, है ना, जिसने भी Permutations Combinations पढ़ रखा है एक लेवल पर, उसको उससे गलतियां होता है ना, ये मान के हम चलेंगे। तो सबसे पहले वो बोलेगा सर एक बच्चा तो है पक्का जिसको कुछ नहीं मिल रहा है, सर एक काम करेगा सर, क्या मैं बोलूंगा क्या करे, वो बोला सर एनसी वन से हमने, क्योंकि हर बार अलग अलग बच्चा होगा, <clears throat> तो क्या ये बात इंपॉर्टेंट हुआ कि एन बच्चों में से कौन सा बच्चे को जीरो मिल रहा है सर, ये इंपॉर्टेंट है, तो क्या हम चूज कर ले उस बच्चे को और उसको कुछ ना दे, ऐसा कर ले क्या? बिल्कुल हाँ, हमने बोला कि एनसी वन से आप बच्चा चूज करो और उसको बाहर फेंक दो, रूम के बाहर फेंक दो, बच्चा बाहर लिख दिया मैंने इसको।
आप बोलोगे सर क्या चल रहा है ना, मजा है, बहुत मजा है। तो एन सी वन से एक बच्चा बाहर हो गया आपका। अब मान लो वो मतलब अनफॉर्चुनेट बच्चा बी वन था, लेकिन चॉकलेट्स आपके पास एन ही है, ये बात को आपको ध्यान देना है। और बी वन बेचारा बाहर <clears throat> वो रो रहा है, ये वो वाला बच्चा है जिसको कुछ नहीं मिलने वाला। आप बोलोगे सही बात है सर, फिर क्या करें सर, अभी चॉकलेट्स तो एन है मेरे पास सर, लेकिन बच्चे तो है लाइक कितने एन थे, उसमें से एक बाहर है, तो एन माइनस वन बच्चे इस बार। तो सर इन एन माइनस वन बच्चों को एन माइनस वन चॉकलेट बांट दे क्या सबको एक एक, क्योंकि अभी जीरो वाला बच्चा बाहर है, इसका मतलब एक बच्चा होगा उसको दो मिलेगा और बाकी सबको एक एक मिलने वाले हैं। इसका मतलब कि पहले एक एक बांट देते हैं, वो बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ, वो बोल रहे हैं, बच्चा बोल रहा है, ठीक है। तो उसने बोला कि सर मैं एक काम करता हूँ ना, मैं कोई भी एन माइनस वन क्या नाम है, बच्चों के लिए एन माइनस वन चॉकलेट चाहिए, तो मैं ये एन माइनस वन चॉकलेट उठा लिया सर। तो वो कितने तरीके से उठा सकता हूँ सर? सर मैं एक ही तरीके से उठा सकता हूँ, मैंने उठा लिया सर। और फिर इन्हीं एन माइनस वन को मैंने बांट दिया एन माइनस वन बच्चों में, एन माइनस वन वन फैक्टोरियल से, जो आपने सिखाया अभी थोड़ी देर पहले, जितने बच्चे उतने ही अगर है चॉकलेट्स, और अगर हर एक को एक एक ही मिलना चाहिए तो उतने ही फैक्टोरियल होता है। और सर लास्ट का जो चॉकलेट था जो पहले हमने चूज नहीं किया, दैट इज सी वन, उसको मैं किसको दूं? तो मैंने बोला आप किसी को भी दे दो। वो बोला हाँ सही है, किसी को भी दे सकते हैं। तो सर मैं किसको दूं, मेरे पास तो ऑप्शंस की कमी नहीं है, मैं बी टू को भी दे सकता हूँ, मैं बी थ्री को भी दे सकता हूँ, मैं बी फोर को भी दे सकता हूँ। तो मैं आपको बोलूंगा ना कि आप चूज कर लो। तो वो बोलेगा सर मेरे पास एक दो तीन करके कितने ऑप्शन है, बिकॉज बी वन बाहर है एन में से, यहाँ पे एन माइनस वन ऑप्शन है, तो सर मैं एन माइनस वन तरीकों से दे दूंगा लास्ट चॉकलेट। तो अगर मैं लिख दूं इसके पीछे डिस्ट्री, सॉरी बच्चों, डिस्ट्रीब्यूटिंग एन माइनस वन चॉकलेट्स, और ये है डिस्ट्रीब्यूटिंग लास्ट चॉकलेट, और ये बच्चा बोलते हैं सर ये आंसर जो है ना ये सही है, तो हम बोलेंगे बिल्कुल आंसर सही है कि नहीं पता, लेकिन आंसर तो तुमने निकाला है, बट आंसर सही तो बिल्कुल नहीं है, इसमें भयंकर गलती है, है ना। क्या क्या गलती है बच्चों, सबसे पहले गलती की बात करेंगे। सबसे पहला गलती मिस्टेक नंबर वन वो ये है कि आपने चूज ही नहीं किया, चॉइस का गलती हुआ, mistake number one. Mistake number two है ओवर काउंटिंग। आप बोलोगे सर क्या बोल रहे हो, एक्सप्लेन कीजिए कैसे ओवर काउंटिंग हुआ, कैसे चूज हो गया। बेटा चॉइस की बात यह है, याद है मैंने आपको बोला था कि एन बच्चों, एन, एन माइनस वन बच्चे थे <clears throat> उनके लिए आपको एन माइनस वन चॉकलेट देना था। आपने बोला कि मैं सी वन को बाहर छोड़ दूं सर और बाकी मैं इनको ले लेता हूं। जरूरी थोड़ी ना है कि आप सी वन को ही बाहर छोड़ सकते हैं और इन्हीं को लेंगे तभी एन माइनस वन होगा, जरूरी थोड़ी ना है। आप बोलोगे सर हाँ सर सी टू को भी तो बाहर छोड़ सकते थे, अरे हाँ सर सी थ्री को भी तो बाहर छोड़ सकते थे, अरे हाँ सर सी फोर को भी तो बाहर छोड़ सकते थे, अरे हाँ सर सी एन को भी तो बाहर छोड़ सकते हैं। इसका मतलब सर मैं जितने तरीकों से एक एक बच्चे को बाहर छोड़ूंगा उतने ही तरीकों से, उतने ही तरीके से बाकी के चॉकलेट जो है वो मैं ले लूंगा।
मतलब अगर मैंने सी वन को छोड़ा बाहर तो एक तरीका हुआ, मैंने बाकियों को सिलेक्ट कर लिया। सी टू को छोड़ा तो एक और तरीका। तो ऐसे करते करते जितनों को मैं छोड़ूंगा, तो क्या आप देख रहे हो, आपको बस एक एक चॉकलेट चूज करके छोड़ना था, वो आपने नहीं किया, तो जो चूजिंग है उसमें गलती हो गया। आप बोलोगे तो सर इसमें ठीक क्या करना है? मैं बोलता हूं एक काम करो, आप पहले ये जो एन माइनस वन चॉकलेट्स है, आप बोलोगे सर आपने तो हमको तो एन माइनस वन चूज करना था, आप बोल रहे हो एक चूज कर दो। बेटा मैं वो बोल रहा हूं कि एक चॉकलेट आप चूज करके बाहर फेंक दो ताकि एन माइनस वन चूज हो जाए। आप बोलोगे सर ये क्या तरीका है? मैं बोलता हूं कि एक और तरीके समझाता हूं। आप एन चॉकलेट्स में से अगर एन माइनस वन चॉकलेट्स को चूज करना चाहते हो, आप इसको लिखते हो N C N minus one. तो जब जब एन माइनस वन चूज होंगे तब तक एक चॉकलेट रिजेक्ट भी तो होगा। तो जितने तरीके से आप ये करेंगे that is equal to N C one, ये भी तो होगा। आप बोलोगे सर ये कैसे? मैं बोलूंगा आपको एक प्रॉपर्टी याद होगा, एन सी आर को हम लिखते हैं N C N minus R. क्या आर के जगह में वन डालने से यही बन रहा है बच्चों? आप बोलोगे सर मजा आ गया, है ना। तो N C N minus one से आप N minus one chocolate choose करो या फिर आप एन सी वन से एक चॉकलेट रिजेक्ट करो, बात एक ही है। तो यहाँ पे आप ठीक करने जाओगे तो आप बोलोगे सर यहाँ पे जो मैंने वन लिखा था एक ही तरीके से चूज कर सकते हो, वो तो गलत हो गया सर, बिल्कुल सही है। तो क्या मैं इसको एन सी वन लिख दूं? मैं बोलूंगा बिल्कुल सही। या फिर मैं इसको N C N minus one लिख दूं, बिल्कुल सही। फिर उसके बाद मैंने सर यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया, इसमें कोई प्रॉब्लम है क्या? कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें, आपने एन माइनस वन चॉकलेट लिया, डिस्ट्रीब्यूट किया। प्रॉब्लम फिर आता है यहाँ पे, क्योंकि पहला गलती को हमने सुधार लिया, चूज मतलब जो भी चॉइस वाला गलती है। दूसरे ओवर काउंटिंग। आप बोलोगे सर ओवर काउंटिंग कैसे होता है, चलिए समझते हैं बच्चों। <clears throat> देखिए बच्चा वन बाहर बैठा है, सही बात है, बच्चा टू, बच्चा थ्री, बच्चा फोर, ऐसे करते करते बच्चा एन तक यहाँ पे कितने बच्चे हुए, एक बाहर हुआ तो एन में से एन माइनस वन बच्चा हुआ। आप बोलोगे सर चॉकलेट्स तो नहीं है, बिल्कुल सही। तो आप बोलोगे सर मैंने पहले सी वन को बाहर रखा जब मैंने चूज किया एन माइनस वन चॉकलेट्स, और C two, C three, C four, ऐसे करते करते सी एन तक सारों को बांट दिया, और फॉर्चुनेटली बी टू को सी टू मिला और बी थ्री को सी थ्री सी थ्री मिला एंड सो ऑन। उसके बाद जब मैं लास्ट वाला चॉकलेट बांटा, क्योंकि एक बच्चे को दो चॉकलेट मिलेगा ही मिलेगा सर इसमें से, जब मैंने बांटा तब मैंने कुछ सोचा नहीं, मैंने बोला भाई ऐसे ही बांट दूंगा मैं, है ना, मैं मेरे को नहीं सोचना सोचना आता, मैं ऐसे ही बांट दिया, मैंने कोई बात नहीं बांट दो। तो ऐसा एक, एक बार पक्का होगा ना कि आप सी वन या तो इसको देंगे या फिर इसको देंगे या फिर किसी को भी देंगे, या फिर आप सी वन इसको देंगे। तो क्या आप देख पा रहे हैं बच्चों बी टू के पास उस वक्त सी टू और सी वन दोनों आएंगे। आप बोलोगे बिल्कुल सही सर। अच्छा ऐसा भी तो एक बार होगा ना बच्चों जब बी टू बी वन अभी भी बाहर है, <clears throat> बी वन बेचारा बाहर है और बी टू बी थ्री ऐसे बी एन बैठे हैं। और जो चॉकलेट्स चूज हुए उसमें से सी वन पहले बाहर था। एक बार ऐसा भी तो होगा ना कि सी टू को बाहर करेंगे, एन सी वन से हम बाहर कर रहे थे, तो उस केस में सी वन इस भाई साहब को मिला, इनको सी थ्री मिला, फिर सी फोर ऐसे करते करते सी एन तक मिला। शायद आपको फील आ गया सर अभी क्या गलती होने वाला है। और उस वक्त बी टू को सी वन मिला और जो लास्ट चॉकलेट बटा इस बार वो सी वन नहीं है, इस बार वो सी टू है। तो अगर सी टू बांटने जाएंगे, बिना सोचे बांटने जाएंगे तभी गलती कर देंगे। तो जैसे ही सी टू वापस बी टू को मिलेगा, ये हम अलग डिस्ट्रीब्यूशन की तरह काउंट कर रहे हैं, बट ध्यान से देखो क्या बी टू को वही डिस्ट्रीब्यूशन मिला और बाकी सबको भी वही मिला जो पहले मिल चुका था। तो ये ओवर काउंटिंग हो गया जब भी हमने मल्टीप्लाई किया with n minus one. I hope आपको समझ में आया। ठीक है बच्चों, तो अभी आप पूछोगे ना सर क्या करें तो फिर इसको ठीक कैसे करें ना, चलिए देखते हैं। इसका मतलब क्या है कि ये वाला जो पार्ट है ना, इसको आप इनटू करने से ही ओवर काउंटिंग होगा, विदाउट रेस्ट्रिक्शन इनटू करने से। इसको कैसे ठीक कर सकते हैं, इसको हम ठीक करेंगे बच्चों यूजिंग डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है, तो आप इसको नोट कर लीजिए, मैं मिटा रहा हूं। <clears throat> आप बोलोगे सर डिस्ट्रीब्यूशन से कैसे, मैं बोलूंगा बच्चों बी वन बी टू या आप मेथड नंबर आई थिंक कौन सा मेथड है ये, आई थिंक टू ना, ये method 1 था बच्चों, क्या गलती हुआ हमने देखा है ना, ये method 2 है। B one B two B three ऐसे करते करते अगर हम लोग बी एन तक जाते हैं तो क्या हमको पता है भाई इस बार ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है, कभी इसको जीरो मिलेगा, कभी इसको टू, कभी ऐसे ऐसे वन, कभी इस, कभी इसको वन, इसको वन, इसको टू, किसी एक को जीरो, बाकी सबको वन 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 ऐसे करके। अब ऐसे सारा थोड़ा ना लिखेंगे, पागल वागल थोड़ी ना हम लोग, है ना बच्चों, ऐसा तो नहीं करेंगे, सब लिखेंगे। लेकिन हमको ये फील आ गया सर लास्ट वाला बांटने से अगर ओवर काउंटिंग हो रहा है तो मतलब जो लास्ट वाला है वो तो इसलिए बांटा जा रहा था क्योंकि ताकि किसी एक को दो चॉकलेट्स मिले, किसी एक को दो चॉकलेट्स मिले। अगर ऐसा है तो सर दो चॉकलेट वाला तो पंगा कर रहा है, क्यों ना मैं दो चॉकलेट वाले का पेट पहले ही भर दूं। मैंने बोला अच्छी बात है भाई, बहुत अच्छा सही आइडिया है। लेकिन उससे पहले सर मतलब यहाँ पे दो स्पेशल, एक ओवर प्रिविलेज बच्चा जिसको दो मिल रहा है, एक अंडर प्रिविलेज जिसको कुछ नहीं मिल रहा है, ऐसा बोल सकते हो, बाकी सबको एक एक मिल रहा है। तो सर पहले इन दोनों को ठीक करते हैं। मैं बोला चलो लगते हैं। तो आपने बोला सर एन सी वन से चूज करते हैं, पहले एन बच्चे हैं उसमें से एक को चूज करते हैं, उसको कुछ नहीं देते हैं सर। बिल्कुल सही। ये क्या हुआ, जिसको कुछ नहीं मिला, क्या हुआ बच्चों, जिसको कुछ नहीं मिला। साथ में आप बोलोगे सर कुछ तो नहीं मिला, ठीक है, लेकिन अब दूसरे बच्चे की बारी जिसके पास, जिसको दो मिलेगा, लेकिन सर एक तो ऑलरेडी चूज हो गया, ध्यान देना एक चूज हो चुका है, तो इसमें से एक बाहर जा चुका है बच्चा, मान लो वो बी वन बच्चा बाहर जा चुका है, तो आपके पास कितने बचे, क्या एन माइनस वन बचे?
क्या एन माइनस वन में से एक होगा जिसको दो मिलेंगे, बाकी सबको एक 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 मिलने वाला है। तो क्या आप बोल सकते हो एन माइनस वन से सर मैं एक को चूज करता हूं जिसको दो देने वाला है, तो क्या मैं लिख सकता हूं बच्चा
जिसको दो चॉकलेट्स मिला, दो मार्क्स नहीं बेटा, दो लिखा मैंने, है दो चॉकलेट्स मिला, ठीक है। आप बोलोगे मस्त है सर, लेकिन सर कौन सा दो चॉकलेट दे, ये इंपॉर्टेंट है कि नहीं? मैं पूछूँगा चॉकलेट सही, आ, सब सेम है, अगर सेम है तो इंपॉर्टेंट नहीं है, डिफरेंट है तो इंपॉर्टेंट, बिकॉज अलग अलग चॉकलेट्स मिल रहा है। आप बोलोगे सर डिफरेंट है चॉकलेट्स, आपने पहले ही बोला था। इसका मतलब क्या इस बच्चे को, बच्चा तो चूज हो गया किसको क्या देने वाले हैं, दो देने वाले, वो बच्चा चूज हुआ, बट कौन से दो देने वाले इंपॉर्टेंट है कि नहीं आप सोचो, क्योंकि चॉकलेट्स तो अभी भी आपके पास पड़ा हुआ है, कितना है C one C two up to N तक। तो आप बोलोगे सर इसमें से मेरे को लगता है कि मैं दो चॉकलेट चूज करने का तरीका है एन सी टू। हमने बोला सही बात है, तो क्या आप लिख सकते हो एन सी टू मल्टीप्लाई अगर आप करते हो, इसको क्या कर रहे हो मैंने पूछा, आप बोलो सर इससे मैं choosing two chocolates to give, किस भाई साहब को जिसको दो मिल रहा है। हमने बोला बिल्कुल सही हो गया, मजा आ गया फिर तो। अभी क्या हुआ, अभी थोड़ा सीन देखो। अभी आपने बोला था पहले सर, पहले जो जीरो बच्चे हैं उनका पेट भरो, मतलब उनको खत्म खत्म करो, फिर जो दो बच्चे उनका पेट भरो, उसके बाद बाकियों को देखो आप। तो क्या आपको समझ में आ गया जीरो वाला इससे खत्म हो गया? आपको ये समझ में आ गया सर जो एक बच्चा है जिसको दो चॉकलेट दे रहे वो या इन दोनों से खत्म हो गया, पहले बच्चा चूज किया फिर दो चॉकलेट दे दिया। बचे कितने? एन बच्चे थे, एक को कुछ नहीं दिया, एक को दो दे दिया, बचे एन माइनस टू। क्या आपको दिख रहा है यहां से मान लो ये दो बच्चे निकल गए, तो क्या यहाँ पे आपके पास एन माइनस टू बच्चे हैं टोटल, है ना? बच्चों में नीचे लिख रहा हूँ, ठीक है ना? आई होप आपको रिफ्लेक्शन की वजह से हो सकता है ना दिखे, सी वन सी टू ऐसे करके सी एन तक। मान लो ये दोनों बच्चे वो है अंडर प्रिविलेज्ड और प्रिविलेज्ड, तो बचे कितने सी थ्री में से? एन माइनस टू बच्चे बचे ना, सॉरी ये तो चॉकलेट्स है, आई एम सो सॉरी, हाँ ये चॉकलेट्स है, कोई बात नहीं, एन माइनस टू चॉकलेट्स, इसमें से भी दो बच्चों को दे दिया तो यहाँ पे एन माइनस दो बच्चे, तो क्या एन माइनस दो बच्चे हैं, एन माइनस दो चॉकलेट्स बचे, और इनमें से किसी को भी दो नहीं मिलने वाला, जीरो नहीं मिलने वाला, हर एक को एग्जैक्टली एक मिलने वाला है। तो जितने बच्चे हैं उतने ही चॉकलेट्स हैं। So the total number of ways will be, do you see it is उतना जो भी नंबर होता है उसी का फैक्टर होता है, हम पहले पढ़ा चुके हैं। तो क्या आपको समझ में आया ये क्या हो गया? Distributing n minus two chocolates to n minus two बच्चा, सच दैट, रेस्ट्रिक्शन है यहाँ पे, such that each gets exactly one. क्या आपको फील आया? ये आपका फाइनल आंसर है जिसमें कोई भी गलती नहीं, बिकॉज दो गलतियां था, एक चॉइस का और एक ओवर काउंटिंग का, दोनों को हम, हमने इस तरीके से सुधार दिया। फाइनल आंसर जो होगा बच्चों वो आप निकालेंगे, एन सी वन से एन आ जाएगा।
N minus one C one से एन माइनस वन आ जाएगा, और एन सी टू को रहने दीजिए आप, क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे देख लिया एन माइनस टू फैक्टोरियल, तो n into n minus one और एन माइनस टू फैक्टोरियल करेंगे बच्चों तो आ जाएगा n factorial into n C two. तो ये आपका फाइनल आंसर होगा। काइंडली इसको, uh, नोट कीजिए ना। Let's move to another very interesting method. Okay, so this is method number 2. Let's move to method number 3, which is very very interesting. <clears throat> इसको हमने, मैंने नाम दिया है डोनेशन रूम मेथड। आप बोलोगे सर ये डोनेशन रूम क्या है, यहाँ पे बहुत कुछ पुण्य उन्य करने वाले हैं क्या हम लोग? बिल्कुल पुण्य करने वाले हैं। इस बार आप, मैं, मैंने बोला यार इस बार ना किसी का दिल नहीं दुखाएँगे पहले, है ना, इस बार ना सबको बांट देंगे, ठीक है। तो, अ, sir B one B two B three ऐसा करते करते बी एन है, और सर सबको बांट दो, किसी को जीरो मत दो, पहले आप सबको बांट दो। तो अगर सबको बांट देंगे तो एक एक चॉकलेट सबको मिलेगा, बिकॉज उतने ही बच्चे जितने चॉकलेट्स हैं। तो क्या आप बोल रहे हो सर एन फैक्टोरियल तरीके से तो बढ़ जाएँगे? अरे सर ये तो आंसर अलग आ गया, अब क्या बोल रहा हूँ मैं, ये थोड़ा ना बोल रहा हूँ ये फाइनल आंसर है, ठीक है। ये तो सिर्फ एक डिस्ट्रीब्यूशन है जिसमें हर बच्चे को एक एक मिल रहा है। आप बोलोगे मजा आ गया सर, लेकिन सर आपने तो रेस्ट्रिक्शन अभी तक दिया ही नहीं, इंपोज बिल्कुल करेंगे ना अभी इंपोज। बेटा उस रेस्ट्रिक्शन को इंपोज करने के लिए हमने एक रूम बनाया जिसका नाम है डोनेशन रूम। इसका नाम है डोनेशन रूम, जो भी आप समझ जाओ, ठीक है ना, डोनेशन रूम। आप बोलोगे सर इसमें क्या होता है इस रूम में? इस रूम में जैसे हमने एक बार बांट दिया चॉकलेट सबको, हमने बोला आप सबके पास एक एक चॉकलेट है, हर बार अलग अलग हो सकता है बट एक एक चॉकलेट। हमने बोला हम दो बच्चों को बुलाएँगे, दो बच्चे आ जाओ इस रूम में आओ। आप बोलोगे सर कौन से दो बच्चे? बी वन बी टू हो सकता है, बी वन बी एन हो सकता है, B two B A, B three हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। हमने बोला यार आप कोई भी दो बच्चे सिलेक्ट करो और जितने भी अलग अलग तरीके से आप सिलेक्ट कर सकते हो, हर बार दो दो बच्चों को सिलेक्ट करो, हमारे पास भेजो। आप बोलोगे सर क्या एन बच्चों में से मैं दो बच्चे सिलेक्ट करूँ? बिल्कुल एन बच्चे तो दो बच्चे सिलेक्ट करोगे। तो ऐसा एक बार होगा क्या कि बी वन और बी टू बेचारे आएँगे? क्या बी वन और बी टू के हाथ में सी वन और सी टू था जब हमने डिस्ट्रीब्यूट किया था? ये सिर्फ एक ही तरीका है बस, जब इस तरीके से होगा तभी बच्चे आएँगे, तब उनके पास ये रहेगा। मैंने बोला लेकिन अभी तक तो अपना जो रेस्ट्रिक्शन है वो तो हमने इंपोज किया ही नहीं, वो तो हमने सेटिस्फाई करवाया नहीं। आप बोलोगे सर क्या कर सकते हैं? मैंने बोला इस रूम में ना कुछ होने वाला है, जोर जबरदस्ती होने वाला है और डोनेशन होने वाला है। आप बोलोगे कैसे? मैं बी वन को बोलूँगा अरे तुम अपना चॉकलेट बी टू को दो। बी वन रोते रोते अपना चॉकलेट बी टू को दे दिया और रो रहा है। क्यों रो रहा है? बिकॉज अब बी वन के पास जीरो चॉकलेट्स है और बी टू के पास दो चॉकलेट्स है। और बी वन वो बच्चा बना जब जिसको कुछ नहीं मिला, और बी टू वो बच्चा बना जो बहुत खुश है जिसको दो चॉकलेट्स मिला।
तो क्या आपको दिख रहा है सेम चीज? अगर ऐसा हुआ तो बी टू बोलेगा, तो बी वन बोलेगा मैंने क्या गलती किया, जैसे मुझे एक भी चॉकलेट नहीं मिला एक बार, ऐसे बी टू को भी तो नहीं मिलना चाहिए। हमने बोला बिल्कुल सही है, जस्टिस होना चाहिए। तो अगर जस्टिस होना चाहिए तो ऐसा एक बार बिल्कुल होगा ना बेटा कि बी वन के पास दो आएंगे, वही सी वन सी टू आएंगे, और बी टू के पास जीरो चॉकलेट होगा। तो क्या जो जिसको जिसको तुम एन सी टू से बुलाओगे, जो दो बंदों को अपने रूम में, डोनेशन रूम में, हर दो बच्चे जो आएंगे उनको दो तरीके से आप जीरो और टू कर सकते हो। एक बार इसके दो उठा के इसको दिया, एक बार इसके दो उठा के इसको दिया, तो क्या इंटू टू कर दे, तो क्या यही फाइनल आंसर है सर? अच्छा, यहाँ पे एक चीज आपने देखा, हमने कुछ मिस किया क्या अभी तक? एनसी टू से तो बच्चा आया, और जब बच्चा आया और अगर हम लोग सिर्फ एनसी टू लिखते हैं तो, तो सिर्फ एनसी टू में जो बच्चा है उसके पास तो एक एक चॉकलेट ही है। तो ये आपस में जितने भी डिस्ट्रीब्यूशंस है जो हमने एन फैक्टोरियल से लिया वो सब तो इंक्लूड ही नहीं किया। तो क्या साथ में एक एन फैक्टोरियल होना चाहिए, बिकॉज सारे डिस्ट्रीब्यूशंस कवर होना चाहिए। अभी हमने पहले सिर्फ एनसी टू क्यों लिया ताकि आपको ये समझा पाए कि ये सिर्फ तो सी वन के पास सी वन था और बी टू के पास सी टू था और उनको बुलाया गया तब ये हुआ। लेकिन ऐसा भी तो होगा बाकी सारे डिस्ट्रीब्यूशन होंगे, बी वन के पास एक बार सी थ्री होगा, सी वन हो, सी एन होगा, सी टू होगा, कुछ भी हो सकता है। तो आप बोलोगे सर ये फाइनल आंसर है क्या? मैं बोलूंगा बिल्कुल नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप आंसर देखो, फाइनल आंसर तो N factorial into N C two था, यहाँ पे तो कुछ और हो गया, एक इंटू टू आ गया। आप बोलोगे सर कुछ गलती हो गया, इसका मतलब टू को क्या बैलेंस करे, क्या करे? हम बोलेंगे बिल्कुल गलती हुआ। गलती कहाँ पे हुआ? आप बोलोगे सर क्या करें समझ में नहीं आ रहा है। हमने बोला जब आप सब बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट करोगे चॉकलेट्स तो जरूरी है क्या कि बी वन को सिर्फ सी वन ही मिले? जरूरी है क्या? नहीं। आप बोलोगे बिल्कुल जरूरी नहीं है। ऐसा नहीं होगा कि बी वन के पास एक बार सी टू पहुंचा और बी टू के पास सी वन पहुंचा और बाकी के पास क्या पहुंचा वो अभी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों? बिकॉज सर जब हम, जब ये डिस्ट्रीब्यूशन होगा तब भी तो एन सी टू से जब बच्चों को बुलाएंगे और बी वन बी टू आएगा तब क्या होगा? तब भी तो बी वन अपना सी टू लेके आया और बी टू अपना सी वन लेके आया, तब भी तो हम उसको वही काम करने के लिए बोलेंगे। डोनेशन रूम के अंदर एक ही काम होता है कि भाई तुम उसको अपना वाला इसको दो, ये अपना वाला इसको दो। तो क्या सी वन सी टू इसके बाद सी वन इसके बाद जाएगा तो इसके बाद सी टू सी वन, तब ये टू जीरो, और same C two C one इसके पास वापस जाएगा तो ये जीरो और टू हो जाएगा। तो क्या एग्जैक्ट सेम चीज हम करके आ चुके हैं जो अभी दोबारा किया? क्या हमने ये टू मल्टीप्लाई करने से ये सेम चीज जो चेंज हो रहा था जब बी वन के पास सी वन था और बी टू के पास सी टू था, वही चीज एग्जैक्ट दो चॉकलेट्स जो दोनों को मिल रहा है, एक बार इसको और एक बार इसको, एग्जैक्ट सेम चीज अभी फिर से हुआ कि नहीं हुआ? क्या आपको ये समझ में आया? इसका मतलब N C two into N factorial में ऑलरेडी ये दो बार काउंट हो गया, तो इंटू टू करने से ओवर काउंटिंग हो गया। क्यों? बिकॉज <clears throat> जब आप इंटू टू कर रहे हो, आप तो एक सिर्फ उस केस के कॉरेस्पॉन्डिंग इंटू टू कर रहे हो ना, जहां पे बी वन को सी वन मिला और बी टू को सी टू मिला, है ना। इसके वजह से ये जो बी वन के बाद सी वन सी टू दोनों आ रहे हैं और बी टू के बाद सी वन सी टू दोनों आ रहे हैं, वो चीज काउंट हो गया ऑलरेडी। बट जब एन फैक्टोरियल से आप इंटू कर रहे हो तो ऐसा भी तो होगा ना, बी वन के पास सी टू गया और बी टू के पास सी वन गया, तो क्या एन फैक्टोरियल से काउंट करने से और फिर जब आप इंटू करोगे तो सेम चीज दोबारा डबल इंटू हो रहा है कि नहीं? इसलिए इसको नलिफाई करने के लिए एक हाफ आएगा, इसकी वजह से आप इनको जैसे ही हटाओगे what you get is this. So this is how you get to the answer, which is very very interesting method, है ना, जिससे आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं यूजिंग दिस।